Hello guys, welcome to heavy coding. PHP e commerce Codeignitor series के अंदर आज मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारी जो कार्ट है उसको किस तरीके से हम यहाँ पर अपडेट करेंगे। तो गाइस चलते हैं अपनी कार्ट की तरफ। तो उससे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जब भी हम कार्ट पे क्लिक करें तो उस पर हम कर देंगे इसको रीडायरेक्ट। तो अभी जो क्लिक हो रहा है वो यहाँ पर एक पॉपअप खोल के आ रहा है, तो ये पॉपअप अभी हमें नहीं चाहिए क्योंकि हम अभी एजेक्स के ऊपर काम नहीं कर रहे हैं। तो चलते हैं इस बैक को ही हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। तो हम आते हैं हेडर पे, हेडर पे आते हैं हम और यहाँ पर लिखा होगा ये बैक होगा यहाँ पर, तो इस चीज़ को हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। तो मैं यहाँ से शॉपिंग कार्ट यहाँ पर लिखा आ रहा है शॉपिंग कार्ट का बटन, और इस बटन को मैं यहाँ पर क्या बना दूंगा, एक एंकर टैग। तो यहाँ पर लिखा आ रहा है फ्री शिपिंग, यहाँ पर फ्री शिपिंग लिखा आ रहा है, शॉपिंग कार्ट ये बटन आ रहा है। तो यहाँ पर इस वाले बटन पे मुझे यहाँ पर इसको शो कराना है। तो इस बटन को मैं अभी के लिए कर दूंगा कमेंट और यहाँ पर एक एंकर टैग लगा दूंगा। तो इसी चीज़ को मैं कर लूँगा कॉपी। बटन पे मुझे नहीं जाना, मुझे एंकर टैग पे लेकर जाना है इसको। तो बटन की जगह एंकर टैग टाइप इसका यहाँ से रिमूव हो जाएगा और ये सारी चीज़ें इसमें चलती रहेंगी और एंकर टैग को हम यहाँ पर कर देंगे बंद। एक बार चलते हैं ब्राउज़र पे आता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कार्ट अभी भी सेम है। तो इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो अभी भी यही चीज़ आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि इसके अंदर एक क्लास लगी हुई है यहाँ पर क्लोज बटन की और ओपन की, इसी वजह से यहाँ पर ये वर्क कर रहा है। तो चलते हैं एक बार ब्राउज़र पे रिफ्रेश करता हूँ फिर से और इस पर क्लिक करता हूँ तो अभी भी यहाँ पर ये आ रहा है। शायद हमने दूसरे बटन पे काम कर दिया इस पर। ये कार्ट क्लोज का यहाँ पर ये बटन है, कार्ट का एक बार देख लेते हैं कि इसका कार्ट कौन सा है। चलते हैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ तो ये क्लोज यहाँ पर इसका मैंने बंद कर दिया है। तो क्लोज तो हमें यहाँ पर नहीं चाहिए था, मुझे यहाँ पर चाहिए था कार्ट का। तो अब राइट क्लिक करता हूँ, इंस्पेक्ट पे आता हूँ और यहाँ से हम सर्च कर लेंगे। यहाँ पर इसका टॉप हेडर और टॉप हेडर के अंदर यहाँ पर एक बटन आ रहा है, हेडर का कार्ट ओपन बटन। अब चलता है इसको सर्च कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ओपन बटन, ये रहा इसका बटन। इस चीज़ को हमें यहाँ पर सॉल्व करना था। तो अभी मैं क्या करूँगा, इसी बटन को कॉपी कर लूँगा जैसा मैंने ऊपर करा था उसको बंद करने के लिए। तो हम यहाँ से इस बटन को कॉपी कर लेंगे और यहीं पर ही कर देंगे इसको पेस्ट। ऊपर वाले को कर दूंगा कमेंट क्योंकि आगे हम सीरीज़ में एजेक्स भी जोड़ने वाले हैं, कोई कोई वीडियो उसकी आती रहेगी। तो अभी यहाँ पर इसको बना देते हैं एंकर टैग। तो एंकर टैग इसको बना दे देंगे यहाँ पर और इसका जो टाइप बटन है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब एक बार इसको सेव करते हैं और यहाँ पर एक हाइपरलिंक रेफरेंस लगा देते हैं। चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ और ऐसे ही इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर पेज तो रिलोड हो रहा है, साथ ही साथ पॉपअप भी आ रहा है। पॉपअप को रिमूव करने के लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इसको इसकी क्लास को रिमूव भी कर देना पड़ेगा। और चलते अब रिफ्रेश करता हूँ तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पेज मेरा रीलोड हो रहा है। रीलोड की जगह मुझे यहाँ पर इसको कहाँ लेकर जाना है, कार्ट पे। तो अब चलते हैं ब्राउजर पे, रिफ्रेश करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो मेरे पास एक कार्ट में आ जा रहा है। अब गाइस इसमें क्या चीज़ है, मैंने जो यहाँ पर सेशन बनाया था वो बनाया था मैंने इनकॉग्निटो मोड पे, मतलब कि जो हमने सेशन क्रिएट करा था वो इनकॉग्निटो मोड पे करा था। तो जैसे ही यहाँ पर ब्राउजर क्लोज होगा वो सेशन यहाँ से रिमूव हो जाएगा। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में भी एक चीज़ बताई थी कि जब ये कार्ट यहाँ पर दिखेगी तो एक एरर जनरेट होगा। तो वो एरर जनरेट क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर उसको मिल रहा है एम्प्टी और फॉर ईच यहाँ पर चला हुआ है। तो सबसे पहले तो इस एरर को ही सॉल्व कर लेते हैं व्यू पे आके। तो चलते हैं यहाँ पर कार्ट पे और जहाँ पर हमारे फॉर ईच लगा है इससे पहले एक और कंडीशन आ जाएगी, इफ कंडीशन. तो यहाँ पर एक इफ कंडीशन हम लगा देंगे नॉट एम्प्टी की, कि अगर यहाँ पर जो ये कार्ट है अगर ये एम्प्टी नहीं है तो ही जाके ये मुझे शो करे ये वाली चीज़। और यहाँ पर इसका एंड फॉर ईच, इसके बाद आ जाएगा हमारे पास एल्स पार्ट। एल्स पार्ट हम दिखाएंगे यहाँ पर कि अगर कार्ट उसके अंदर कुछ नहीं है तो भी तो कुछ यहाँ पर आना चाहिए। तो मैं यहाँ पर इसी टी आर को कॉपी कर लूँगा और यहाँ से एक टी डी ले लेंगे। अभी के लिए मैं कर रहा हूँ पूरा कॉपी, यहाँ से हटा दूंगा टी डी, कोई इसकी ज़रूरत नहीं है मेरे को, सिर्फ एक ही टी डी की ज़रूरत है। तो हम यहाँ से इसको कर लेंगे कट, सारा यहाँ पर कट कर लूँगा और एल्स को कर दूंगा यहाँ से बंद। तो अगर यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो मुझे यहाँ पर क्या लिखना आना चाहिए, no product in cart, no product in cart. चलते एक बार रिफ्रेश करता हूँ, यहाँ पर आ रहा है अनएक्सपेक्टेड एंड ऑफ फाइल। बिल्कुल यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड एंड ऑफ फाइल आ रहा है। क्यों आ रहा है? यहाँ पर इसके अंदर एक प्रॉब्लम हुई है, एल्स तो मैंने लगा दिया है बट एल्स के बाद मैंने यहाँ पर एंड इफ नहीं लगाया है। तो मैं यहाँ पर लगाता हूँ एंड इफ, और ये एंड इफ कब आएगा? जब इसमें PHP स्टार्ट होगी। चलते एक बार सेव करते हैं, रिफ्रेश करता हूँ, बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर आ रहा है नो प्रोडक्ट इन कार्ट। तो अब ये एक ही टीडी है, इसी टीडी को कॉल स्पैन देनी पड़ेगी। जितने हमारे पास ऊपर कॉलम है मैं यहाँ पर तीन की कॉल स्पैन दे देता हूँ। चलता हूँ यहाँ पर वापस से रिफ्रेश करता हूँ तो नो प्रोडक्ट इन कार्ट। आप इसको कैसे भी दिखा सकते हैं, एच वन टैग में या किसी भी चीज़ में आप इसको दिखा सकते हैं। फोर कर दिया मैंने इसको, मैं इसको ले लेता हूँ अब एच फोर में और इसी चीज़ को बंद कर दूंगा मैं टी डी के एच फोर को यहाँ पर। No product in cart, refresh करता हूँ तो नो प्रोडक्ट इन कार्ट, तो यहाँ पर आ चुका नो प्रोडक्ट इन कार्ट। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर कोई प्रोडक्ट नहीं आ रहा है तो हमने यहाँ पर सेशन इनकॉग्निटो मोड पे चलाया था। तो अभी हम मैं क्या करूँगा, वापस से इसको कर लेंगे हम क्रोम पे। तो चलते एक बार नॉर्मल यहाँ पर क्रोम को ओपन कर लेते हैं और इस क्रोम पे मैं इसको बना लेता हूँ। तो अब ऐसा क्या हो रहा है कि हम यहाँ पर इनकॉग्निटो मोड पे क्यों नहीं चला पा रहे, क्योंकि हमने यहाँ पर अभी तक लॉगिन सिस्टम नहीं बनाया कि लॉगिन करेगा तो उसका जो सेशन का यूजर आईडी है वो कन्वर्ट हो जाता है। तो अभी के लिए अगर कोई यहाँ पर लॉगिन नहीं करता है तो अब इस ब्राउजर पे आ, मैं अगर क्लोज करने के बाद मैं इसको दिखाऊंगा तो यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। तो अभी क्या करते हैं, अभी प्रोडक्ट डिटेल्स पे चलते हैं। तो मैं यहाँ पर कर लूँगा ये सारी लिंक्स अभी हमें करनी पड़ेगी सही, तो डिफ़ॉल्ट जो है कंट्रोलर वो चलेगा। इस वाले को हम यहाँ से लेते पिक करते add to cart कर देते हैं। कार्ट पे आ गया हमारे पास। अब क्या कर लेता हूँ मैं, इसको कर लेता हूँ कंट्रोल सी और इसको कर लेते हैं एक बार कट। कट करने के बाद मैं यहाँ पर दोबारा क्रोम खोलता हूँ और यहाँ पर करता हूँ पेस्ट। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अब ये मेरा कार्ट बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर सेशन इसका बन चुका है। तो अब हम चलते हैं, इस कार्ट को करेंगे यहाँ पर अपडेट। तो कार्ट को अपडेट करने के लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, दो प्रोडक्ट मैं आपको साथ लेके चलूंगा, दो प्रोडक्ट आपको दिखाऊंगा, क्योंकि दो प्रोडक्ट कैसे यहाँ पर अपडेट होते हैं, क्योंकि एक के अंदर तो यहाँ पर अपडेट करना आसान है, दो प्रोडक्ट को कैसे अपडेट करते हैं। तो दो प्रोडक्ट के लिए हमें सबसे पहले जो भी हमारे इनपुट टाइप्स है ना, उनको हमें बनाना पड़ेगा एक एरे। यहाँ पर दो प्रोडक्ट आ चुके हैं। अब मैंने मान लो अगर एक को कर दिया तीन और एक को मैंने एक ही रहने दिया और अपडेट करता हूँ, तो यहाँ पर वो क्या करेगा, दोनों को ही यहाँ पर तीन तीन कर देगा। तो ये यहाँ पर बड़ी दिक्कत आती है। इसी चीज़ को हम सॉल्व करते हैं एरे बना के। तो चलते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक सबसे पहले बनाऊंगा अपडेट। यहाँ पर आते हैं अपडेट कार्ट। अपडेट कार्ट के अंदर मुझे क्या क्या चीज़ें चाहिए होती है, वो होता है सबसे पहले यहाँ पर एक फॉर्म। यहाँ पर एक रो से पहले मैं एक फॉर्म बना लूंगा, रो के बाद एक फॉर्म बनेगा, फॉर्म ओपन, और इस फॉर्म ओपन के अंदर जो जाएगा कार्ट कंट्रोलर के ऊपर कार्ट अपडेट, कार्ट अपडेट नाम से एक फंक्शन चलेगा और इस अपडेट बटन के बाद इस फॉर्म को मैं बंद कर दूंगा। यहाँ पर हो जाएगा फॉर्म अंडरस्कोर क्लोज। ये आपको ध्यान देना है कि फॉर ईच लूप के बाहर ही चलानी है दोनों चीज़ें। चलता हूँ एक बार इधर आता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। अभी यहाँ पर इनकॉग्निटो मोड को बंद कर देते हैं, क्रोम पे आते हैं, रिफ्रेश करता हूँ। यहाँ पर आप देखो फॉर्म नीचे आ चुका है। क्यों आ चुका है? जैसे मैंने आपको बताया था कि फॉर्म का भी एक डिवीजन होता है, इसको यहाँ से उठाते हैं और कंटेनर के एक बार बाहर लगा के देखते हैं। चलता हूँ यहाँ पर, तो अब ये बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। तो जैसे मैं यहाँ पर अपडेट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर ये अभी नहीं वर्क कर रहा है। क्यों नहीं वर्क कर रहा है एक बार देख लेते हैं। शायद ये बटन में होगा। हाँ, ये बटन में है अभी। इस बटन का टाइप बटन नहीं, मुझे बटन का टाइप सबमिट कर देना है। चलता हूँ एक बार फिर से रिफ्रेश करता हूँ और सबमिट पे आ, क्लिक करता हूँ तो कार्ट के अपडेट पे ये जा रहा है, जो कि अभी हमने नहीं बनाया। तो वैल्यू क्या क्या भेजनी है, एक तो भेजनी है हमें प्रोडक्ट की आईडी कि भाई कौन सा प्रोडक्ट की आईडी का आप क्वांटिटी बदलना चाह रहे हो, वो यहाँ पर चाहिए। और जो सेशन जिससे बना हुआ है वो भी मुझे यहाँ पर चाहिए। तो सेशन तो हम बैकएंड से ले ही लेंगे, हमने फंक्शन बना रखा है सेशन का, जो भी हमारे पास यूजर आईडी आ रही है। अब हम यहाँ से लेंगे क्वांटिटी, क्वांटिटी ले लेंगे और यहाँ पर ले लेंगे प्रोडक्ट की आईडी, क्योंकि किस प्रोडक्ट को क्या अपडेट करना वो भी बताना है। तो अभी हम चलते हैं फॉर ईच के अंदर आते हैं, फॉर ईच के अंदर ही आएगी वो सारी वैल्यू। क्यों? क्योंकि हमें यहाँ पर अलग अलग प्रोडक्ट लेना है, तो अलग अलग प्रोडक्ट की अलग अलग डिटेल्स भी यहाँ पर आने वाली है। तो हम चलते हैं यहाँ पर फॉर ईच से पहले यहाँ पर एक टीडी आ रहा है, इस टीडी के बाद मैं यहाँ पर लगा दूंगा इनपुट टाइप टेक्स्ट। यहाँ पर लगाते हैं एक इनपुट का टाइप टेक्स्ट और इसका मैं यहाँ पर नेम दे दूंगा क्वांटिटी। मैंने यहाँ पर इसका नेम दिया क्वांटिटी और आगे लगा दूंगा यूपी, मतलब update, UP quantity, update quantity, और जिसकी वैल्यू क्या रहेगी यहाँ पर जो हम यहाँ पर सेट कर रहे हैं इसकी वैल्यू, ये इसी के टेक्स्ट को मुझे यहाँ पर लेके जाना था, तो मैं यहाँ से इसको कट कर लेता हूँ। मुझे उसी वाले में करना था जहाँ पर हमारी क्वांटिटी आ रही है, मैंने ध्यान नहीं दिया इस पर। तो क्वांटिटी हमारी कहाँ आ रही है एक बार चेक कर लेते हैं। हमने कार्ट के प्राइस लिया, इमेज लिया, क्वांटिटी के लिए भी मैंने वैल्यू लगाई थी यहाँ पर, यहाँ पर आगे क्वांटिटी, ये भी इनपुट टाइप टेक्स्ट है। तो अब मुझे इसका नेम देना है यूपी अंडरस्कोर क्वांटिटी। अब चलते हैं यहाँ पर, रिफ्रेश करता हूँ। अब देखो यहाँ पर एक एरर जनरेट हो गया, क्यों हो गया यहाँ पर ये। चलते हैं फिर से ब्राउज़र पे रिफ्रेश करता हूँ और इसका मैं अगर आपको अब नेम दिखाऊँ, अब इसका मैंने नेम सेट कर दिया है, ये रहा यूपी क्वांटिटी, और इस वाले का इंस्पेक्ट करता हूँ, ये भी यूपी क्वांटिटी है। तो इसी चीज़ को हमें यहाँ पर सॉल्व करना है। क्यों करना है सॉल्व? क्योंकि मान लो किसी एक की मैंने अपडेट करी तो वो उसी नेम से अपडेट हो जाता है, अगर हम पोस्ट से वैल्यू भेज रहे हैं या गेट से वैल्यू भेज रहे हैं तो। तो अब इस चीज़ को मुझे बनाना है एरे। एरे बनाने के लिए नेम को एरे दे देते हैं। हमने, अ, स्टार्टिंग फॉर्म में भी सीखा हुआ है जब हम कोर PHP करते थे कि अगर एरे वैल्यूज़ को लेकर जाना है, मल्टीपल जब हम वैल्यूज़ को लेकर जाते हैं या वो रेडियो बटन की हुई या हम, अ, चेक बॉक्स की वैल्यू लेकर जाते हैं तो उसको एज एन एरे ही हम यहाँ पर पास करते हैं। तो क्वांटिटी मुझे मिल चुकी है और अब आएगी इनपुट टाइप हिडन में, क्लास यहाँ पर हटा देता हूँ वरना उसको भी ये ओवरराइट कर देगा। इनपुट टाइप हिडन लेंगे हम, हिडन में अभी आपको तो पहले शो कराया था, इनपुट टाइप टेक्स्ट में हम आएगा अपडेट प्रो आईडी, अपडेट की प्रो आईडी, ये भी हमारी एरे में जाएगी वैल्यू। प्रोडक्ट आईडी कैसे आएगी इसकी वैल्यू, प्रो की क्वांटिटी आ रही थी तो प्रोडक्ट की आईडी हमने यहाँ पर ली हुई थी, प्रो नेम है, प्रो प्राइस है, तो प्रोडक्ट की आईडी भी हमारे पास आ रही थी डेटाबेस से, प्रोडक्ट की आईडी भी मिल चुकी है। चलते हैं एक बार यहाँ पर आता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं हर एक प्रोडक्ट की अलग आईडी five nine zero four nine one double six three zero. तो अब प्रोडक्ट आईडी मिल चुकी है, मतलब इस प्रोडक्ट के लिए यही आईडी, वो यही क्वांटिटी अपडेट होगी, इस वाले प्रोडक्ट के लिए ये वाली अपडेट होगी। अब प्रोडक्ट की आईडी मिल चुकी है, प्रोडक्ट की क्वांटिटी मिल चुकी है, और कुछ हमें यहाँ पर अपडेट नहीं करना, ये दो ही चीज़ चाहिए थी मुझे। तो अब कंट्रोलर पे आते हैं, कार्ट, और यहाँ पर एक फंक्शन बनाना पड़ेगा हमें, पब्लिक फंक्शन, जो कि होगा कार्ट अपडेट का। कार्ट अपडेट का फंक्शन होगा यहाँ पर, और डॉलर दिस इनपुट के अंदर हमारे पास वैल्यू आएगी एरे की, इनपुट टाइप पोस्ट में हमारे पास सारी वैल्यूज आ रही है, और इसको एक डाल लेंगे वेरिएबल में, और इस वेरिएबल को अब कराते हैं प्रिंट। तो print R dollar post, save करता हूँ इसको, यहाँ पर मैंने करा सेव। चलते हैं यहाँ पर एक की क्वांटिटी तो ले लेते हैं तीन, एक की मैं लेता हूँ यहाँ पर चार। अब देखो यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ रही है, जैसे ही मैंने इसको क्लिक करा ना, ये इसने इसकी भी वैल्यू बदल दी है। तो ये चीज़ मुझे नहीं चाहिए, जो कि हम पिछले वाले ट्यूटोरियल में भी हमारे पास ये दिक्कत हो रही थी। ये देखो मैंने इसको करा तो ये कर दिया। अब क्यों हो रहा है ऐसा? कार्ट वाले पेज पे आते हैं और यहाँ पर इसके अंदर ये जो आ रही है ना, आ, ये क्लास लगी हुई है टेबल के अंदर, ये क्लास लगी हुई है, इस चक्कर में यहाँ पर ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो यूपी की प्रो आईडी मैंने यहाँ पर ली है, क्वांटिटी तो बिल्कुल सही आ रही है, प्रोडक्ट आईडी इसको हम यहाँ से उठा लेते हैं, इनपुट टाइप है, और एक बार इसको यहाँ पर सेट करते हैं तो देखते हैं यहाँ पर ये देगा नहीं देगा। चलते हैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ इसको, और ये दोनों बाहर आ रही है मेरे पास, दोनों आईडी बाहर आ रही है टीडी से। एक बार इसको टीआर के अंदर लेते हैं, सॉरी मैंने टीडी से बाहर तो कर दिए, एक टीडी मैं यहाँ पर इसको ले लेता हूँ। चलता हूँ रिफ्रेश करता हूँ, अभी नीचे आनी चाहिए। तो अभी भी ये टीआर के अंदर ये कोई नहीं, एक बार देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। अगर इसमें क्लिक करूँगा तो यहाँ पर वैल्यू नहीं बदल रही है, मतलब ऊपर। तो अभी ये बिल्कुल परफेक्ट है, मतलब मुझे तो यहाँ पर इसको हाइड ही करके लेके जाना है। आप इसको किसी एक टीडी के अंदर भी डाल लो, कोई इशू नहीं है, रिमूव के बाद डाल लो। चलते एक बार रिफ्रेश करता हूँ, रिमूव के अंदर आ रही है। अब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये नहीं बदल रही है वैल्यू। तो हमारा काम हो चुका है, इस पे आते हैं और इसको कर देंगे हिडन। हमें बस ये वैल्यू चाहिए, दिखाना नहीं है। एक की मैं यहाँ पर क्वांटिटी कर दूंगा चार, एक की कर देंगे दो। अपडेट पार्ट कार्ड पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं वैल्यू आ चुकी है। कार्ट पे आता हूँ और यहाँ पर लगा देता हूँ प्री टैग, ताकि आपको आसानी से दिख जाए कि मैंने करा क्या है। प्री टैग पे आता हूँ, सेव करा इसको और रिफ्रेश करा मैंने इसको। यहाँ पर तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो अपडेट की क्वांटिटी है वो एक एरे में आ रही है, क्योंकि मैंने आपको बताया था इसका इनपुट टाइप हमने एरे कर दिया, तो मतलब मल्टीपल वैल्यू लेगा। तो पहले वाले की तो आ रही है चार, दूसरे वाले की आ रही है दो। पहले वाले की प्रो आईडी आ रही है फाइव नाइन जीरो फोर नाइन, दूसरे की आ रही है one double six three zero. अब आपको पता चल गया होगा किस तरीके से हम यहाँ पर एक कर रहे हैं इसको। अब चलते हैं यहाँ पर कार्ट पे आते हैं, हिडन वैल्यू तो यहाँ तक का हमारा काम हो चुका है। कार्ट पे आए, इधर से भी वैल्यू हो चुकी है। फंक्शन में यहाँ पर बना लेते हैं, ऐसा ही सेम फंक्शन बनाएंगे कि भाई कार्ट अपडेट हो चुकी है और कार्ट पे ही इसको रिटर्न कर देंगे। यहाँ पर कर देंगे पेस्ट, कार्ट अपडेट नाम का फंक्शन बनेगा और प्रोडक्ट अपडेटेड टू कार्ट या कार्ट अपडेटेड सक्सेसफुली, कुछ भी हम यहाँ पर कर सकते हैं, कार्ट अपडेटेड सक्सेसफुली। इसी को कर लेते हैं यहाँ पर कार्ट नॉट अपडेटेड। दूसरा एरर मैसेज बनेगा कार्ट नॉट अपडेटेड, मतलब ये कार्ट अभी अपडेट नहीं हुई है, अगर कोई यहाँ पर दिक्कत आती है तो। चलते हैं अब यहाँ पर कार्ट अपडेट बना लेते हैं, ये होगा थोड़ा कैची। आते हैं यहाँ पर कार्ट मॉडल पे, और एक पब्लिक फंक्शन बनाऊंगा, तो यहाँ पर कर दूँगा कार्ट का अपडेट। पोस्ट के अंदर वैल्यू आ रही है और यहाँ पर अब हमें क्या करना है जो कि मेन चीज़ है। अब देखो जब मैं अगर पहला यहाँ पर वैल्यू लेकर आऊँगा तो वो पहली वैल्यू क्या करेगी, अगर मैं यहाँ पर अपडेट की क्वेरी चला दूंगा तो वो दोनों के लिए ही यहाँ पर एक ही वैल्यू को अपडेट कर देगी। मतलब पहली वाली जो क्वांटिटी आ रही है ना और पहली वाली प्रोडक्ट आईडी है वो क्या करेगी, इसी की वैल्यू को, मतलब फोर को भी ये दूसरे वाले के लिए भी अपडेट कर देगी और दूसरे वाले की प्रोडक्ट आईडी को लेकर। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर सेट करनी है क्योंकि हमने यहाँ पर दोनों लिया है, पहले वाले के लिए ये है, दूसरे वाले के लिए ये है, पहले वाले की प्रोडक्ट आईडी ये है, दूसरे वाले की प्रोडक्ट आईडी ये है। तो इसके लिए हमें है ना यहाँ पर लूप चलाना पड़ता है कि पहले तो एक प्रोडक्ट यहाँ पर अपडेट हो एक प्रोडक्ट आईडी के लिए, फिर दूसरा यहाँ पर हो दूसरे के लिए। पहले बारी में आ रही है जीरो इंडेक्स पर ये वैल्यू, तो उसी इंडेक्स के लिए ये वाली प्रोडक्ट आईडी आईडी हो, आईडी अपडेट हो। फर्स्ट वाले इंडेक्स के लिए सेकंड और फर्स्ट वाले इंडेक्स के लिए यहाँ पर ये वाली प्रोडक्ट आईडी। अभी मैं आपको करके दिखाऊंगा तो आपको ये आसान लगेगा। चलते हैं यहाँ पर एक फॉर लूप चलाऊंगा, आप फॉर ईच भी चला सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है, आप कुछ भी यहाँ पर कर सकते हैं, फॉर ईच चला सकते हैं, आप इसके अंदर फॉर लूप चला सकते हैं। मैं फॉर ईच करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पर अभी करेंगे पोस्ट, पोस्ट के अंदर कौन सी वैल्यू आ रही है, आप कोई भी एक वैल्यू ले सकते हो पोस्ट के अंदर। मैं यहाँ पर ले रहा हूँ प्रोडक्ट की आईडी, मतलब मैं ये चेक करा रहा हूँ कि कितनी बार यहाँ पर ये चलना चाहिए एज डॉलर एरे। मैं बस इसको चेक करा रहा हूँ आपको कि कितनी बार चलना चाहिए। डॉलर एरे के अंदर मुझे चाहिए प्रोडक्ट की आईडी, मतलब अब फॉर ईच से क्या होगा, ये प्रोडक्ट आईडी दोनों बार यहाँ पर प्रिंट होएगी। रिफ्रेश करूंगा यहाँ पर, तो अभी ये क्या कर रहा है, इसने वापस इसको कर दिया, वो रिटर्न हो गया होगा। तो यहाँ पर कर देंगे रिटर्न। रिटर्न से पहले मैं यहाँ पर लगा दूंगा डाई, क्योंकि यहाँ पर इसके बाद मुझे फंक्शन नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ से रिटर्न हो रहा होगा। रिटर्न हो रहा होगा तो यहाँ पर भी हम डाई लगा देते हैं, ये तो बाद में चाहिए हमें, इस वजह से वो पीछे ले गया। कार्ट पे आता हूँ मैं, कार्ट पे आगे वापस एक की मैं प्रोडक्ट आईडी कर देता हूँ तीन, एक की कर देता हूँ दो, अपडेट कार्ट। अब दिखा रहा है कि अनडिफाइंड इंडेक्स प्रो आईडी, तो प्रो आईडी मैंने यहाँ पर नहीं लिया था, मैंने जो लिया था वो लिया था यूपी की प्रो आईडी, मतलब अपडेट की प्रो आईडी। अपडेट की प्रो आईडी यहाँ से लेते हैं, इसी एरे में से अपडेट की प्रो आईडी। चलता हूँ रिफ्रेश करता हूँ। अब ये बता रहा है trying to get the property of non object update की प्रो आईडी। इसमें अब ऐसा क्यों एरर बता रहा है एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पर आ गया एरे, और इस एरे के अंदर ऑब्जेक्ट नहीं है तो एरे ही है ये। चलते हैं इसको अब करा लेते हैं सेव, और यहाँ पर आता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, तो अब ये बता रहा है इलीगल ऑफ स्ट्रिंग। तो गाइस इसमें यहाँ पर वैल्यू आप देख सकते हैं कि आ रही है पाँच एक, ये सारी वैल्यू यहाँ पर ये देने तो लग रहा है, बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम जनरेट हो रही है। अपडेट कर रहा हूँ फिर यहाँ पर एक प्रॉब्लम जनरेट हो रही है। तो अब दूसरे तरीके से देख लेते हैं कि पोस्ट में वैल्यू आ भी रही है इसकी, तो प्रिंट करता हूँ मैं यहाँ पर और डॉलर पोस्ट कर लेता हूँ, इसको कर लिया सेव। चलता हूँ यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ, तो यहाँ पर बिल्कुल परफेक्टली एरे के अंदर वैल्यू आ रही है, यूपी की क्वांटिटी और यूपी की प्रोडक्ट आईडी। तो अब देख लेते हैं कि ये वैल्यू ऐसे क्यों आ रही है। इसको एक बार फॉर लूप में चला के देखते हैं। फॉर लूप में आता हूं मैं, for I dollar I equals to zero, और आई कब तक चलना चाहिए, डॉलर पोस्ट के अंदर जो भी मेरी यूपी की प्रोडक्ट आईडी आ रही है, जितने भी प्रोडक्ट होंगे यूपी की प्रो आईडी डॉट लेंथ, इसके अंदर जितने भी यहाँ पर प्रोडक्ट आ रहे हैं डॉट लेंथ से मैं इस फंक्शन को चेक कर लूँगा। सॉरी डॉट लेंथ नहीं लगेगा, यहाँ पर लेंथ आएगा इक्वल्स टू या इसके बराबर जो भी लेंथ होगी। हम काउंट कर सकते हैं इसको, पहली बात तो काउंट इसके अंदर लेंथ काम नहीं करेगा, इसको काउंट कराना पड़ेगा हमें। तो काउंट कर लेंगे डॉलर पोस्ट को, इसके अंदर कितने वैल्यूज आ रही है। एक बार डायल लगा के इसके काउंट को भी चेक कर लेते हैं कि कितना काउंट होएगा। PHP का फंक्शन लगाया हमने काउंट, ये हुआ है यहाँ पर। इसको करा कट, चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पर अभी भी बता रहे हैं कि एक दिक्कत है। दिक्कत क्या है, यहाँ पर आई होगी दिक्कत सिंटेक्स की। सेव, यहाँ पर आया, रिफ्रेश करा, यहाँ पर बता रहा दो, कि मतलब हमारे पास दो प्रोडक्ट है, दो बार ये लूप चलना चाहिए। तो अगर ये दो बार लूप चलेगा तो यहाँ पर मैंने काउंट तो करा ही लिया कितनी बार लूप चलना चाहिए, कितने प्रोडक्ट है, तो यहाँ पर काउंट आ जाएगा I equals to less than dollar count और आई प्लस प्लस। यहाँ पर नॉर्मल लूप जैसे हम चलाते हैं वैसे मैंने यहाँ पर लूप चला दिया, और अब इस लूप को हम इको करा लेते हैं डॉलर आई को। यहाँ पर आना चाहिए वन और टू, दो बार ये लूप चलेगा। चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करूंगा तो ज़ीरो वन यहाँ पर आ चुका है। एरे मैंने इंडेक्स से यूज़ करा है तो आप यहाँ पर वन भी ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है इसके अंदर। सेव करा, चलता हूँ, रिफ्रेश करा तो यहाँ पर आया वन और इक्वल्स टू। अगर आप जीरो से लेते तो बिल्कुल परफेक्ट को आता, तो वन टू यहाँ पर आ चुका है, या तो उसके बराबर हो जाए आई और या उसके छोटा हो जाए उससे। तो, तो अब ये दो बार लूप चलने वाला है, मतलब उसको पता चल चुका है कि भाई दो बार ये प्रोडक्ट अपडेट होंगे। तो अगर ये दो बार अपडेट होंगे तो इसके अंदर क्वेरी भी आएगी। तो क्वेरी हम डाल देते हैं डॉलर दिस डीबी की क्वेरी, और क्या चलेगी यहाँ पर, जहां पर दो कंडीशन आएगी कि जहां पर प्रोडक्ट आईडी ये हो, कौन सी हो प्रोडक्ट आईडी जो हमारी पोस्ट में से आ रही है, तो पोस्ट के अंदर जो प्रोडक्ट आईडी आ रही है यूपी की प्रोडक्ट आईडी, मतलब update product ID UP pro underscore ID, जहां पर ये प्रोडक्ट आईडी आ रही है पोस्ट के अंदर से, वहां पर ये वाली प्रोडक्ट आईडी को मैच करेगा। मतलब जो प्रोडक्ट आईडी इस वाली अपडेट प्रोडक्ट आईडी से आ रही है वो ये मैच करेगा। ये मुझे बता रहा है कि भाई इस कन-, इस कंडीशन के अंदर आपको ये मैच करानी है, कौन से टेबल से, सॉरी अपडेट किस टेबल से, इसी प्रोडक्ट, सॉरी इसी कार्ट, कार्ट में हम डाल रहे हैं तो इसी कार्ट को ही हम यहाँ पर अपडेट करेंगे। यहाँ पर लगा है सेमीकोलन। तो अब ये बता रहे हैं कि भाई जहां पर ये प्रोडक्ट आईडी है ना, वहां से तो आप इसको अपडेट कर दो। अब इसमें एक दिक्कत आएगी, मान लो इस प्रोडक्ट को किसी और बंदे ने भी अपने ब्राउजर में लगा रखा, मतलब कोई और भी इसको खरीद रहा है उसी टाइम पे, तो वो तो उसके लिए भी अपडेट कर देगा क्वांटिटी। तो यहाँ पर एक क्या कंडीशन लगेगी दूसरी, कि जहां पर यूजर आईडी भी इसी बंदे की हो जो इसने बना रखी है। तो वो कैसे आ रही है, सेशन से आ रही है, ये, ये रही यूजर आईडी, इसी को कर लेंगे कॉपी। तो उस बंदे के लिए ही अपडेट हो जहां पर इसकी यूजर आईडी आ रही है, अपडेट हो जाए। और अपडेट होना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, हमें करनी क्या अपडेट, प्रो की क्वांटिटी ही अपडेट करनी है। तो वो क्वांटिटी मुझे जो मिल रही है वो इसको हम डाल देंगे एरे में, क्योंकि एरे यहाँ पर लेगा अपडेट के लिए। और वैल्यू कहाँ से आ रही है मेरे पास, पोस्ट के अंदर से, पोस्ट के अंदर से आ रही है। और ली क्या थी वैल्यू, कार्ट के अंदर आते हैं, यूपी की प्रोडक्ट आईडी से अपडेट कर रहे हैं और अपडेट कर किसको रहे हैं, यूपी के क्वांटिटी को। तो अपडेट क्वांटिटी यहाँ पर अपडेट हो जाएगी उसी प्रोडक्ट के लिए। और यहाँ पर ये चलेगा कितनी बार, दो बार यहाँ पर चलने वाला है। तो चलते हैं अब यहाँ पर इसको कर लेते हैं एक बार सेव। क्वेरी बिल्कुल परफेक्ट है। और अब यहाँ पर आते हैं, एक बार फिर से बैक कर लेता हूँ, जूम आउट कर लेता हूँ इसको और इसको करते हैं रिफ्रेश। तो यहाँ पर अभी वन है, बिल्कुल वन है। और एक बार डेटाबेस में मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आता हूँ ecommerce और यहाँ पर होगा ईसी कार्ट। इसी कार्ट को भी खोल लेते हैं हम। इस कार्ट के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें ऐड होती जा रही क्योंकि हमने नए ब्राउजर पर करी है, जो कि आज की डेट है वो देख लेते हैं सत्ताईस तारीख की, मतलब ये दो प्रोडक्ट हमने ऐड करें। अब इनकी क्वांटिटी अभी दोनों की एक एक है, पाँच हज़ार प्राइस है और चौदह सौ निन्यानवे प्राइस है इसका। चलते हैं एक बार, पाँच हज़ार प्राइस, चौदह सौ निन्यानवे प्राइस। पहले वाले की क्वांटिटी अपडेट करते हैं चार, दूसरे वाले की कर लेते हैं दो। अपडेट कार्ड पे क्लिक करता हूँ, एरर टू स्ट्रिंग कन्वर्जन, एक एरर आ चुका है, unknown column array in where clause. तो एक बार चलते हैं कि कहाँ कंडीशन पे एरे यहाँ पर मुझे दिक्कत दे रहा है। तो अब यहाँ पर जो बता रहा है ना, वो ये बता रहा है कि आप जो ये अपडेट कर रहे हो ना, इसके अंदर तो दो दो वैल्यूज आ रही है, पोस्ट के अंदर दो दो वैल्यूज आ रही है। मतलब लूप तो सही चल रहा है कि भाई दो बार अपडेट करना, बट उसको नहीं पता ना कौन सी वाली वैल्यू को अपडेट करना है। तो इसके साथ में हमें यहाँ पर क्या लगाना पड़ता है, यहाँ पर कौन सा हमें इंडेक्स देना पड़ेगा। दो वैल्यू आती है इंडेक्स की, हमारे पास जीरो आ रही है और इसके अंदर वन आ रही है। अगर इससे ज्यादा प्रोडक्ट आते हैं तो जीरो वन टू आती। तो पहले इंडेक्स मतलब पहले वाले के लिए, पहला जो ये लूप चल रहा है उसके लिए मुझे यहाँ पर पहले की प्रोडक्ट को अपडेट कराना पड़ेगा और दूसरे के लिए दूसरा। अब इसमें जीरो इंडेक्स काम करता है तो हमें यहाँ पर इसको वापस से जीरो ही लेना पड़ेगा काउंट को। ये चलेगा दो बारी, बट जब भी अगर आपने कोर यहाँ पर पड़ा हुआ है, बिल्कुल आपको कोर स्ट्रॉन्ग है तो आपको समझ आ जाएगा कि हम यहाँ पर डालने वाले हैं डॉलर आई। तो मतलब पहले प्रोडक्ट की आईडी जो आ रही है वो पहला जीरो इंडेक्स वाले का ये अपडेट कर दे और यहाँ पर जो प्रोडक्ट की क्वांटिटी होगी वो भी जीरो इंडेक्स की होगी। फिर नेक्स्ट टाइम लूप चलेगा, अब इसका यहाँ पर इंडेक्स क्या हो जाएगा वन, तो यहाँ पर भी हो जाएगा इंडेक्स वन। चलते हैं यहाँ पर रिफ्रेश करता हूँ, कोई यहाँ पर एरर नहीं है क्योंकि ब्राउज पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर अपडेट हो चुकी है चार और दो। आई होप आपको ये समझ आ रहा होगा कि जिस तरीके से हम यहाँ पर काउंट को प्रिंट कराते थे ना नॉर्मल कि भाई हमने वेरिएबल डाला क्योंकि इसके अंदर तो वन जो है बार बार लूप चलता रहेगा, इंक्रीमेंट होता रहेगा, तो वैसे यहाँ पर पहले एरे की वैल्यू आ जाएगी, फिर दूसरे इंक्रीमेंट पे यहाँ पर फर्स्ट इंडेक्स की वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। तो अगर ये जैसे ही हो जाता है यहाँ पर फॉर लूप यहाँ पर चल जाता है, तो यहाँ पर हम कर देंगे इसको रिटर्न ट्रू। मैं यहाँ पर इसको कर दूंगा रिटर्न ट्रू कि भाई कार्ट हमारी अपडेट हो चुकी है, अगर ये हमारे पास चल जाती है तो। तो अब जैसे ये चल रही है इसके बाद ये वापस आ जाएगा, डाई हम हटा देंगे। चलते हैं एक बार ब्राउज़र पे और इसको करते हैं एक बार रिफ्रेश, तो यहाँ पर कार्ट अपडेटेड सक्सेसफुली, कार्ट हमारी बिल्कुल सक्सेसफुली अपडेट हो चुकी है। इसको फिर से बंद कर देंगे और इसको कर देंगे एक बार तीन। चलते हैं यहाँ पर अपडेट कार्ट करते हैं तो तीन और यहाँ पर आ चुका एक। तो आई होप आपको समझ आ रहा होगा किस तरीके से हम यहाँ पर एक कार्ट को अपडेट कर रहे हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैं इसको ऐसे भी बदल सकता हूँ और जैसे ही मैं अपडेट करूँगा तो इतनी सारी क्वांटिटी यहाँ पर अपडेट हो चुकी है। इस चीज़ को हम कैसे सॉल्व करते हैं या आगे और सिक्योरिटी में देखेंगे। अभी के लिए मैं आपको बता देता हूँ कि इसका सबसे तरीका क्या है। आपको लिखा होगा यहाँ पर ये जो क्वांटिटी है ना, प्रोडक्ट की क्वांटिटी, इसको हम क्या कर लेंगे, रीड ओनली। रीड ओनली मैं यहाँ पर इसको कर लूँगा। चलता हूँ ब्राउज़र पे, रिफ्रेश करता हूँ और यहाँ पर अब इसको मैं यहाँ से चेंज नहीं कर सकता, वो रीड ओनली हो चुका है। तो यहाँ पर कर दी एक बार, कर लेते छः, यहाँ पर कर लेते दो, अपडेट कार्ड, तो कार्ट यहाँ पर मेरी अपडेट हो चुकी है। तो आई होप आपको समझ आ रहा होगा किस तरीके से मैं यहाँ पर कार्ट को अपडेट कर रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि हम इसको रिमूव कैसे करेंगे और साथ ही साथ हम इसका सब टोटल भी यहाँ पर फाइंड करेंगे। तो अगर कोई भी प्रॉब्लम है गाइस तो मुझसे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर पूछना। सो इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू सो मच.